चेप्टर नमबर वन में जो ब्रिक्स, बीट्स और बोन्स वाला चेप्टर है उसमें हमारी जो मेच्वर हडपन साइट्स हैं उसको यह दिया हम देखें तो हडपा है वो नदन पाकिस्तान में है बाला कोट सदन पाकिस्तान कोश्टल पार्ट में है तो एक कोश्ट वाले प गुजरात लोथल सदन गुजरात नागेश्वर गुजरात के अंदर कोस्टल पार्ट में जो तीनों जो सुरुआत से साइड में करें तो नॉर्मली हम राजस्तान वाले पार्ट को देखें तो देखें यहां तीन साइड सूपर नीची मिलेंगे तो इनमें कन्फिजन नहीं था वो सारी चीजों वाले बनवाली उसको वैसे याद रखना है और पार्ट नमर से हों जो राखी गड़ी है वो उसके जश्ट सोड़ा टिप में है और साथ में देले की उसके अपर वाली साइड में तो जो एकदम पास पास वाली साइड से इनको किसी ने किसी इसके उपर ज्यादा ध्यान रखना है फिर पार्ट वन मौन हड़पा एकदम अलग से है एकदम राजस्तान के ओपर वाली साइड में जो यह आपका क्योंकि आपको हड़पा की कानी पता हुआ कि लावर से जो मोलतान तक जो रेली लाइन जा रही थी तो उसके लिए कोस्टल पार्ट में है कराची के पास से लगा हुआ फिर जो नंबर थ्री वाला आपका कोड दीजी है वह एकदम टिप के ऊपर है यह राजस्तान का जो बाड़मिर का जो श्रीक निकला हुआ इसके एकदम टिप के ऊपर है और उससे थोड़ा सा उपर का पर साइड में आ पहुंजो दारो है रूस से नीचे की साइड में आप देखोगे तो नंबर पांस नंबर पर चंदू हरो है तो आपको इनी रेफेरेंस की साथ चलते विए जाना है फिर हम आप गुजरात की तरफ आते हैं तो गुजरात में हमारे पास है नाइन टेन एन तो नाइन नमर व पार्ट के उपर है वह आपका नागेस्वर है और फिर लोथल है वह एकदम सदन गुजरात में है टेन नमर देखिए आप एकदम से तो गुजरात वाले भी तीनों तीन अलग अलग जगह पर यहाप इजी लिए डेंटिफाय कर सकते हो गुजरात में जो कारो बना वाया है उससे उसका उसे उपर की साइड में आपका दोला भी रहोगा उससे जश्ट नीचे की साइड में जो आपका इदर कोस्टल लाइन होगा वहाँ पे नमर 11 में नागेस्वर होगा और नमर टेन के उपर आपका एकदम माराश्रा की साइड में जो अपर जो टिप बनी होगी उसके उपर लोथल बनाओगा जाही पास में ही आपका दांडी भी मिल जाता है तो दुबारा से हम इसका रिविजिन करें तो हडपा नादन पाकिस्तान में बाला कोट सदन पाकिस्तान में कोट दीजी सदन पाकिस्तान में मोहंजोदारो सदन पाकिस्तान में चंदुहरो सद है कि यार पा को मैं हमेए सा रेलिव लाइन से चोड़ता हूं गोआ जा रही थी तो हड़ा डिलैज किया गया था तो हड़ाभा वहीं लाहुर के आसपास वाला पाठा उसकी आसपास पंजब के से सब सबूह होगा confidently तो प्रसाइड में होगा तो फिर वह आपका चंदूहर हो जाएगा और जो कोस्टल पार्ट में कराची के पास दिखाए देगा अरेबिंची के पास तो मेरा बाला कोट हो जाएगा और गुजरात वाले तीनों पार्ट के लिए सब्सक्राइड में जो कोस्टल पार्ट और टेन नमर टिप के ऊपर जो आपका दांडी भी हो जाता है तो यह सब एकदम एजी है आप देखोगे तो इनको इस इनी रेफ्रेंस लाइन के साथ त्यार करने कोशिश करोगे तो ज्याद आईजी रहेगा